तो दोस्तो आज बेज इस फैन थेयरी के आरे में बात करने जा रहा हूं उस फैन थेयरी का अगर एक भी पार्ट सच निकला तो आपको मुवी की पूरी स्टोरी पता लग जाएगी और मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि जिस फैन ने इस थेयरी को सोचा है उसने लातें में लाली पास 25 रुपे होचिके उतने आपको Tube है फैन थेयरी फ्राइडे के न region0 एपिसोड में जहां आज मैं बात करने जा रहा हूं एवेंजेश एंड्गेम के स्टोरी के बारे में इस वीडियो में नहीं होते अगर हम लीक्स और क्यापटन मारॉल की बात कर रहे होते पर यहां इन दोनों के बारे में बात होगी जिसका मतलब इस वीडियो में spoilers हो सकते हैं पर अपनी इस awesome fan theory पर जम करने से पहले मैं आप इस वीडियो को sponsor करें software Wondershare Filmora 9 के बारे में बताना चाहूंगा Filmora 9 एक simple easy to use video rating software है जो कि आपको देता है कई सारे effects, elements और transitions इन सब के साथ साथ आपको इसमें मिलेंगे free copyright music ताकि आप बिना किसी claim के अच्छे background music use कर सके प्लस इसमें अपना एक audio rating software है ताकि आप अपनी awesome वीडियो में से unnecessary noise remove कर सके तो अगर आप Filmora 9 को download करना चाते हैं तो आपको इसका link description मिल जाएगा उपर से वीडियो के end तक बने रहे ताकि मैं आपको Filmora 9 का free license जीतने के बारे में बता सकूँ तो अब जब video rating software के आप बात हो चुकी है तो spoilers का ध्यान रखते हुए चले शुरू करते हैं तो infinity war के release होने से पहले इस बात पर हम सब शर्ट लगा सकते थे कि infinity stones को destroy करना impossible है पर infinity war के end तक आते आते हम इस बात की शर्ट हार जाते तो infinity war में इस बात को साफ साफ clear कर दिया गया था कि infinity stones को उन्हीं की similar energy से destroy किया जा सकता है जैसा कि skylet witch ने किया mind stone के साथ तो ये सुनने के बाद आप सोच पड़ गए होंगे कि और कौन है जिसे infinity stones से अपनी powers मिली है प्लस वो infinity war के बाद जिन्दा हो तो जवाब है Captain Marvel अगर आपने Captain Marvel movie देखी है तो आपने वहाँ notice किया होगा कि कैरल को उसकी powers Tesseract की energy से power किये हुए engine से मिली जिसको absorb करके कैरल बनी Captain Marvel तो जिस तरह Hydra ने Wanda को Loki के सेप्टर से उसकी powers दी ठीक उसी तरह कैरल के पास Tesseract से मिली energy है जिसका मतलब कैरल स्पेस टोन को destroy करने की powers रखती है इन सब के उपर हमें ये भी पता है कि Captain Marvel Infinity War के events के ठीक बादर्थ पर आ जाएगी और अगर Black Widow के बालों को ध्यान में रखे तो end game में कई events कुछ सालों बाद होंगे तो इन सारी चीजों को add करते हुए अब बस एक ही सवाल सामने आता है कि क्यों Avengers Captain Marvel और Thor के होते हुए Thanos से लड़ने के लिए कुछ साल wait करेंगे तो सरी जवाब है कि वो wait नहीं करेंगे इस fan theory के हिसाब से Captain Marvel और बाकी Avengers मूवी की शुरवात में ही Thanos से भिड़ने निकल जाएंगे जहां Carol अपनी पूरी ताकत से Thanos पर attack करेगी और इसी बीच वो अपनी powers से Space Stone को destroy कर देगी तो जहां Infinity Gauntlet already damaged है वहाँ थैना Space Stone को वापिस नहीं ला पाएगा और भला लाएगा भी क्यों? क्योंकि उसका mission तो अल्रेडी पूरा हो चुका है और Thor बार-बार same mistake नहीं करेगा तो इस लड़ाई के बाद Avengers घर लोटाएंगे वो भी 5 Infinity Stones के साथ और इस events के कुछ सालों बाद Scott Lang यानी अपना Ant Man जैसे तैसे Quantum Realm से बाहर निकलेगा जहां उसे पता चलेगा कि अर्थ पर क्या-क्या हो चुका है और तब Scott बाकी Avengers से मिलेगा और उन्हें बताएगा कि उसके पास एक ऐसा टेक है जिसकी मज़से वो टाइम में पीछे जाके Space Stone ला सकते हैं क्योंकि obviously उनिवर्स की आधी population गायव होना ये नजारा नर्ग से कम नहीं है तो एक Space Stone के लिए टाइम में पीछे जाना इस बात का बहुत सेंस बनता है क्योंकि अगर हम सेट इमें जिस पर नजर डाले तो हमें टाइम ट्रेवलिंग सिर्फ न्यू यॉर्क के बैटल के टाइम का ही दिख रहा है तो टाइम में पीछे आने के बाद Avengers सामना करेंगे समय में पीछे आयोए Thanos का और वो उसे तब तक रोक के रखेंगे जब तक Avengers का अपना गाउंटलर तयार ना हो जाए तो अगर सही माहिने में देखा जाए तो ये फैन थियोरी Avengers के आई हुए अभी तक सारे टेलर और टीवी स्पोट से मेल खा रही है प्लस Captain Marvel के Space Stone को तबाह करने की बात को इग्नोर करना मुश्किल है जिसका मतलब शायद मैंने आप लोगों को Avengers Endgame की स्टोरी बता दी तो अब क्या अब वक्त है एक चोटे से giveaway का ये फैन थियोरी सम्मिट करी थी आप में से किसी एक फैन ने जिस पर वीडियो बनाई मैंने अब आप लोगों की बार है डिस्क्रिप्शन में दिये Filmora9 के लिंक से Filmora9 डाउनलोड करके मेरी फैन थियोरी पर वीडियो बनाने का आप अपनी वीडियो बनाने के बाद उसे भेज सकते हैं मुझे इमेल के थुरू जहां आप मैंसे किसी एक फैन की फैन थियोरी वीडियो को चूज करके उससे दिया जाएगा Filmora9 का फुल लाइसेंस प्लस आपके उस वीडियो को मैं फीचर करूँगा अपने कम्यूनिटी टैब में तो आपकी बारी है लोगों को अपनी फैन थियोरी से हिला के रख देने की तो गाइस ये थी वीडियो Avengers Endgame की स्टोरी के बारे में ये फैन थियोरी कितनी सच होगी या नहीं ये तो हमें Endgame के आने के बाद ही पारा चलेगा और फिर बारे लोगों से कोई टेल मिस हो गई हो या आपके उसको नया फैक्ट इस वीडियो से लिटेड तो प्लीज आने कम्यूनिट में ज़रूर बताएं साथ ही साथ आप मुझे ये बताएं कि आपके रिसाब से इस फैन थियोरी का कितना पार सच होगा उपर सी लेटिस सूपरी नियूज और आसम सूपरी फैक्ट के लिए हमें फेस्बुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और पिंटर्स पर फॉलो करना ना भूले हम हर जगा है तो गाईज अगर आप एंड गेम और इंफिनिटी ओर के लेवल की कॉमिक बुक सीरीज देखना चाहते हैं तो मैं आपको हमारी इंफिनिटी कॉमिक सीरीज रेगमेंट करूँगा साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें वैसे कई सारी सूपर कंटेंट के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक्यू गाइस इस अमन सिना एंड यू आर सूपर सूपर पीस